जय हिंद दोस्तों, UPSC हिंदी में आपसे का बहुत बहुत स्वागत है। और अगले पंद्रह दिन की रणनीति में आपसे चर्चा करूँगा। उसमें एक बात इस पे भी चर्चा करूँगा कि टेस्ट में number नहीं बढ़ रहे हैं तो क्या करें। लेकिन उस वीडियो से पहले मैं आपसे एक बात बता दूँ, देखो मेरा हर बार प्री आराम से निकल जाता है, और प्री क्यों निकल जाता है उसके लिए सबसे बड़ा कारण है दोस्तों कॉन्फिडेंस। मैं अंतिम पंद्रह दिन में आपसे दो हथियार की डिमांड जरूर करूँगा। पहला हथियार यह है, ये मान के रखिए आपने पूरे साल पढ़ाई की है तो जो पूरे साल आपने पढ़ा है वो ऐसा नहीं होगा कि अचानक से आपने कोई इंजेक्शन ले लिया और आपके दिमाग में से भूल जाएगा। उस बात का कॉन्फिडेंस अपने अंदर बना के रखिए। इस समय मैं बता रहा हूं, हमेशा युद्ध से पहले वो व्यक्ति हार जाता है जिसने दुश्मन को अपने से मजबूत मान लिया। आपको ये काम कभी नहीं करना है, तो ये बात ध्यान में रखिएगा। अपने जो सबसे बड़ा हथियार है वो कॉन्फिडेंस है, और वो कॉन्फिडेंस सेल्फ कॉन्फिडेंस होना चाहिए, जो कि अब आपके लिए सबसे जरूरी है। ये हथियार बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। और जो दूसरा हथियार है दोस्तों वो पढ़ाई से रिलेटेड है, वो हथियार है रेगुलर स्टडी। अगले पंद्रह दिन जो डीमोटिवेट होके नहीं रहेगा। बहुत सारे लोग ऐसे कह रहे हैं कि सर अभी पढ़ने में मन नहीं लग रहा है, सर पढ़ाई में एकदम मन नहीं लग रहा। नहीं, अभी पढ़ाई में मन लगना चाहिए। ये दूसरा हथियार, ये डिमांडिंग है, इसके बारे में डिस्कशन करूँगा, ये कैसे होगा, ये सारी चीजें कैसे आप मैनेज कर पाओगे पंद्रह दिनों में, लेकिन ये बहुत महत्वपूर्ण है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। UPSC वाले भी इस बात को पूरी तरीके से ध्यान में रखिए, जिनका अभी समय है 28 तारीख को, 28 मई को UPSC है, 14 मई के बाद मैं रेगुलर UPSC वाले एस्पिरेंट्स के साथ बना रहूँगा। अभी थोड़ा दिन कम है तो मैं अभी यूपी पीसीएस एस्पिरेंट्स के साथ ज्यादा हूं, लेकिन मैं आपसे एक बात बता रहा हूं, अगर UPSC पहले होता तो ऑब्वियस सी बात है मैं ये वीडियो UPSC के लिए बना रहा होता। तो ध्यान में रखिएगा, अभी एक जो सबसे महत्वपूर्ण चीज चल रही है कि सर टेस्ट में number नहीं बढ़ रहे हैं तो क्या करें। तो पहली बात ये, अभी number बढ़ने की अब चिंता बंद कर दें। सबसे पहली बात, उसको कैसे करेंगे तो टेस्ट देना बंद कर देना है। आपको कह रहे सर ये क्या आप बकैती कर रहे हो सर, चौदह दिन पहले अभी समय बचा, टेस्ट देना बंद कर दें। हाँ, टेस्ट देना बंद कर देना है, ध्यान में रखिएगा, लेकिन क्वेश्चन सॉल्व करना बंद नहीं करना है। अब आपको क्या करना है, जो पूरा एक टेस्ट पेपर है जो आप दो घंटे बैठ के लगातार लगाते हो, अभी आपको ये करना है, अभी आपको पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन के फॉर्मेट में लगाना है। क्योंकि टेस्ट देने से अगर आपको कॉन्फिडेंस गिर रहा है, ध्यान में रखिएगा ये रूल उनके लिए है जिनका टेस्ट देने से कॉन्फिडेंस गिर रहा है। तो जिनका टेस्ट देने से कॉन्फिडेंस गिर रहा है, नो डाउट कि अभी आपको कॉन्फिडेंस, मैंने कहा सबसे बड़ा हथियार है कॉन्फिडेंस, उस कॉन्फिडेंस को बना के रखना है। तो इसके लिए टेस्ट देना बंद कर देना है, नो डाउट, लेकिन टेस्ट देना बंद कर देना है और क्वेश्चन सॉल्व करने, करना बंद कर देना है, इसमें अंतर है। तो आपको क्वेश्चन सॉल्व करना नहीं बंद करना है, आपको क्या करना है, अभी, अभी आपको फोकस करना है पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन के पार्ट्स में, पंद्रह क्वेश्चन के पार्ट्स में फोकस कीजिए और पूरे दिन में एक पेपर, डेढ़ पेपर सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। पहले एक बार पंद्रह क्वेश्चन लगाइए, फिर आराम से पंद्रह बीस मिनट, आधा घंटा जो पढ़ना है पढ़िए। ऐसे करके पूरे दिन में आप एक टेस्ट सॉल्व कीजिए। उसमें number नहीं जोड़ना है, पहली बात आपको number नहीं जोड़ना है कि आपने कितने सही किए।
करना यह है, अभी भी पंद्रह दिन के समय में अपनी गलतियों पे काम करना है। ध्यान में रखिएगा, जिन दोस्तों के, मैं सीरियसली बता रहा हूं, जिन दोस्तों की एक्यूरेसी सिक्सटी परसेंट प्लस थी, कमेंट सेक्शन में बता रहे थे मैक्सिमम लोगों की उतनी ही थी, ठीक है, जिनकी एक्यूरेसी सिक्सटी परसेंट प्लस थी वो सभी इसको बढ़ा के अगले पंद्रह दिनों में सत्तर परसेंट आराम से कर सकते हैं अगर आप इस चीज पे फोकस करेंगे तो। तो टेस्ट पेपर सभी आपके लिए सबसे बड़ा हथियार है। दूसरा हथियार है इस समय जो टेस्ट पेपर के साथ है वो है करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स की आई दृष्टि निशांत सर के द्वारा कंप्लीट करा दी गई है पूरी तरीके से। उसको ईयरफोन लगा लीजिए, हेडफोन लगा लीजिए, पूरे दिन में एक बार उसको घुमा दीजिए। उसको मतलब मैं ये नहीं कह रहा हूं कि एक दिन में एक बार कंप्लीट करना, नहीं, मैं ये कह रहा हूं कि अगले पंद्रह दिनों में उसको एक से दो बार उसको घुमा दीजिए। कोई नोट्स मत बनाइए, केवल ईयरफोन लगा के डेढ़ गुने स्पीड पे उसको सुन डालिए। आपका कॉन्फिडेंस अल्टीमेट लेवल पे बूस्ट करेगा कि यार पूरा करंट अफेयर्स हमारा तैयार है। वो आपको डाउन फील नहीं आने देगा। तो आप उस क्लासेस को कर डालिए, मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा। जिनके नंबर नहीं बढ़ रहे हैं उनको अभी क्या करना है, सबसे पहली बात यह करना है कि अपनी गलतियों को प्रॉपर एनालाइज करना है। अभी भी आपके पास समय, पंद्रह क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, पंद्रह क्वेश्चन के बाद मिलाइए कि कौन सी गलती कर रहे हैं, ठीक है, कौन सी गलती कर रहे हैं उसको मिलाइए। दूसरी चीज मैं बता रहा हूं जो बहुत महत्वपूर्ण है, एग्जाम के पहले भी एक वीडियो इस पर बनाऊंगा और एग्जाम के जस्ट दो दिन पहले भी इस वीडियो को मैं बनाने वाला हूं, वो है टेस्ट देते समय की जाने वाली गलती। सबसे बड़ी गलती यह है, आपको इस बात का ध्यान रखना है, अगर पेपर आप सॉल्व करने बैठे, सपोज मान लो मैंने एक फुल टेस्ट उठाया और स्टार्टिंग के पंद्रह क्वेश्चन या दस क्वेश्चन ऐसे आ गए जो मुझे समझ में नहीं आ रहा है। पहला क्वेश्चन पूछ दिया कि कुछ भी पूछ दिया कि विश्व का सबसे महंगा मटेरियल कौन सा है, दूसरा पूछ दिया सेकंड नंबर का महंगा कौन सा है, तीसरा पूछ दिया प्रियंका चोपड़ा की जो लेटेस्ट सीरीज आई है उसका क्या नाम है। कुछ भी ऐसे ऊट पटांग क्वेश्चन कुछ भी पूछ रहा है जिसका आपको और छोरी नहीं पता है, ऐसे में आपको घबराना नहीं है। हो सकता है स्टार्टिंग में आपके ऊपर बम गिर जाए। ये वही दोस्तों, ये आप समझ सकते हो, मैं सीरियसली बता रहा हूं, ये आपके मेटल की पहचान होती है। आप कितने सुदृढ़ व्यक्ति हो, कितने दृढ़ शक्ति से युक्त व्यक्ति हो, इस बात की पहचान होती है कि आप उन दस क्वेश्चंस की वजह से पूरा पेपर नहीं खराब करोगे। उन दस क्वेश्चंस को स्किप करो यार, आगे बढ़ो, लास्ट में आना वापिस देखना, हो सकता है अंदाजा लग जाए, ठीक है। ये बात समझना, उन दस क्वेश्चन के फेर में नहीं पड़ना है। हो सकते हैं कि पहले दस क्वेश्चन आपके लिए एकदम बाउंसर आ जाए, तो जब स्टार्टिंग के दो चार पांच क्वेश्चन में आपको बाउंसर शुरू हो तो आप क्या करो, सीधे लास्ट वाला पेज ओपन करो, सीधे लास्ट वाले पेज पे देखो, लास्ट से ही शुरू कर सकते हो। जनरली लास्ट में इजी आ जाते हैं क्वेश्चन। मान लो लास्ट वाला भी टफ है, आपका भाग ही खराब था, लास्ट शुरू हो सकता है आपके पेपर में ऐसी सेटिंग एग्जामिनर ने की हो, स्टार्टिंग के पांच क्वेश्चन और लास्ट के पांच क्वेश्चन एकदम बाउंसर हो।
अभी भी नहीं घबराना है, बीच से ओपन करिए, पूरा पेपर अटेम्प्ट करिएगा। एक बात जो मेरी ध्यान में रखे वो ये है, पेपर में 10 परसेंट या मैक्सिमम 15 परसेंट से ज्यादा क्वेश्चन टफ नहीं आएँगे। तो पक्की बात है 15 परसेंट का मान लीजिए 22 से 23 क्वेश्चन ऐसे होंगे जो हो सकता है आपसे बहुत, आपके लेवल से बहुत हाई हो। लेकिन अगर आपने पूरे साल पढ़ाई की है तो बाकी 128 क्वेश्चन जो होंगे वो आपके टच में होंगे। पक्की बात, आपने नाम सुना होगा, कुछ तो उसके बारे में आइडिया होगा, कुछ तो चीजें पढ़ी होंगी, तो ये पक्की बात श्योर है। तो इस बात का बहुत तरीके से ध्यान में रखिएगा कि आपको ये गलती एग्जाम में नहीं करनी है और अभी टेस्ट देते समय भी ये गलती नहीं करनी है। कई हमारे दोस्त हैं वो यही करते हैं, टेस्ट देते हैं 10 क्वेश्चन में होपलेस हो जाते हैं, फिर टेस्ट पेपर ही सॉल्व करना बंद कर देते हैं, फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं। तो इस बात से बचिए, आपके नंबर बढ़ने स्टार्ट हो जाएँगे। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। उसके बाद दोस्तों जो अगली बात है जो बहुत महत्वपूर्ण है वो ये है, अभी आपको रिवीजन पे ज्यादा फोकस करना है, रिवीजन पे ज्यादा फोकस करना है। एग्जाम केवल 13 दिन है, एग्जाम केवल 12 दिन है, इसको अब काउंट करना एकदम बंद कर दीजिए। आपका जो कॉन्फिडेंस गिराना है, जो सेक्स, आप कह सकते हो जो सेकंड नंबर पे आपका कॉन्फिडेंस गिरा रहा है, वो सबसे बड़ा ये कारण गिरा रहा है कि आपके दिमाग में घड़ी चल रही है। कई वेबसाइट ऐसी होती है जिनमें वो घड़ी टिक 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 करता रहता है कि अब 14 मई आने वाला है, अब 28 मई आने वाला है, अब मेंस को इतना दिन बचा है। वो आपके ऊपर एक्स्ट्रा प्रेशर क्रिएट कर रहा है, वो मोटिवेशन नहीं क्रिएट कर रहा है। इस चीज से मोटिवेशन इक्का दुक्का लोग लेते हैं, प्रेशर 99.9% लोग इस बात से प्रेशर लेते हैं कि यार एग्जाम अब बस केवल 10-11 दिन बचा हुआ है। उस 10-11 दिन को मजे से जिए, फुल इंजॉयमेंट के साथ पढ़ाई कीजिए, पूरा रिलैक्स होकर पढ़ाई कीजिए। क्यों रिलैक्स होकर पढ़ाई करना है, उसका सबसे पहला कारण यह है, पेपर सबके लिए अनसर्टेन आएगा, आपके लिए नहीं अनसर्टेन आएगा, सबके लिए, पूरी दुनिया को। किसी कोई व्यक्ति ऐसा नहीं है जो एग्जाम देने जा रहा है, एग्जाम नहीं देने जा रहा है, पेपर बनाया है उसने, पेपर सेटअप किया है तो नहीं आइडिया है। लेकिन जो व्यक्ति एग्जाम देने आपके साथ जा रहा है उसमें से एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं है जिसे पेपर पहले से पता है। तो अच्छी बात यह है कि कंपटीशन में आप भी बराबरी के मुकाबले में हो, इस बात को ध्यान रखना। दूसरी बात यह कि आपने पूरे साल पढ़ाई की है ठीक ठाक, आपने चीजों को पढ़ा है, आपने नोट्स बनाए हैं, आपने टेस्ट सॉल्व किए हैं पूरे साल, आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखा हुआ है, तो आपको परेशान होने की एकदम जरूरत नहीं है। इस बात को ध्यान रखिएगा। यानी आपने पढ़ाई की है भाई, और पढ़ाई करके ही सिलेक्शन होता है, तो वो आपके अंदर है। और तीसरी जो बहुत महत्वपूर्ण बात है, एप्टीट्यूड। एक सिविल सर्वेंट का एप्टीट्यूड आपके अंदर अब दिखना चाहिए। अब वो समय है जो डिमांड करता है कि यार मेरे अंदर का सिविल सर्वेंट जाग के बाहर आए। अब वो समय है जब आपको सेल्फ मोटिवेशन की जरूरत है, ना कि आउटसाइड मोटिवेशन की। यह बात ध्यान में रखिएगा। मैं आपके साथ पूरा चौबीस गुणे सात बना हुआ हूं। आप discussion group, Telegram channel join करके वहां पे डिस्कशन ग्रुप ज्वाइन कर लेंगे तो मैं वहां पे आपके सारे डाउट्स, आप इवन रात में सुबह चार बजे आज मैसेज आया था, मैंने चार बज के दस मिनट पे रिप्लाई किया था वहां पे। तो इतने डेडिकेशन के साथ मैं आपके साथ लगा हुआ हूं कि कोई भी एक भी व्यक्ति होपलेस नहीं होना चाहिए।
ध्यान में रखिएगा, एक सिविल सर्वेंट की सबसे महत्वपूर्ण क्वालिटी होती है उसका सेल्फ मोटिवेशन। वो किसी मामले में घबराता नहीं है। बहुत बड़ा सा चैलेंज होने वाला है, रोड बन रही है, प्राइम मिनिस्टर का पंद्रह दिन में दौरा है और रोड श्योर है कि नहीं बन पाएगी, उस पर भी वो घबराता नहीं है। वो कुछ अल्टरनेटिव सोचता है, वो आइडिया निकालता है क्या किया जा सकता है, कुछ रूट चेंज किया जा सकता है, रोड कुछ ऐसा ही लीपा पोती करके रोड बना दिया जाए, कुछ तो कर ही देता है यार। ये बात समझना, आपको भी वही काम करना है कि वो जो सेल्फ मोटिवेशन उसके अंदर रहता है वो ड्यूटी करने की, ये अब आपके अंदर आनी चाहिए, क्योंकि यही एप्टीट्यूड एग्जाम में आपके काम आएगा, यही एप्टीट्यूड एग्जाम में काम आएगा, बहुत जरूरी है। और तीसरी जो लास्ट बात है आज की मेरी बात, वो ये है कि अपने आप को समय दीजिए, अपने आप को समय दीजिए। एग्जाम में प्रश्न आता है तो प्रश्न में अपने वॉइस ऑफ कॉन्साइंस को सुनने का प्रयास कीजिए। तो जब भी अभी आप पंद्रह क्वेश्चन, पंद्रह क्वेश्चन का मैंने जो आपको थ्योरी बताई, सॉल्व करने का तरीका बताया, इसमें क्या करिए, क्वेश्चन को पढ़िए और अंतरात्मा की आवाज पहचानने की कोशिश कीजिए। पंद्रह दिन बहुत होते हैं, वो जो आप कह रहे हैं ना सर number घट रहे हैं या सर number बढ़ नहीं रहे हैं, वो ऐसे ही बढ़ने शुरू हो जाएंगे। आप अपनी अंतरात्मा पहचानना स्टार्ट कर देंगे तो आपके number बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे। तो प्रॉपर अपने अंतरात्मा की आवाज सुनिए और देखिए कि अंतरात्मा से सॉल्व कर रहे हैं तो प्रश्न सही हो रहे हैं कि गलत हो रहे हैं, इस बात की नोट बनाइए और एग्जाम में एकदम फोड़ के आइए। कॉन्फिडेंस रखिए कि आपके अलावा कोई सेलेक्ट नहीं हो सकता, ये बात का ध्यान रखिए। एक सीट भी होगी तो आप सेलेक्ट हो जाओगे, इस बात का कॉन्फिडेंस बनाए रखिए। कोई प्रॉब्लम आए तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके वहां पे डिस्कशन ग्रुप में बताइए। हम लोग पूरी तरह से आप लोग के साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो फिर मिलते हैं हम लोग। जय हिंद, जय भारत। जो भी प्रॉब्लम आए आप शेयर करें।